तो दोस्तों सर्दियों के मौसम में ना बहुत अच्छी गोभी आती है, तो गोभी के पराठे बनाते हैं आज हम, और ये बहुत ही चटपटे और बहुत ही अमेजिंग बने थे। तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करना अपने घर पर, आपको बहुत पसंद आएगी।
Hi guys, welcome back to my channel cook with Kaju. तो गाइस, इस रेसिपी को एंड तक देखिएगा ताकि ये रेसिपी आप भी बना पाएँ अपने घर पर फटाफट से। और रेसिपी पसंद आए तो इसे लाइक करना मत भूलना, और हाँ, अगर आपने चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कर लेना। तो चलो अब रेसिपी को शुरू करते हैं।
तो गोभी के पराठे बनाने के लिए ना सबसे पहले तो हमें क्या करना है, गोभी को अच्छे से वॉश करना है और उसे फिर कद्दूकस करने वाले में ना घिस लेना है। तो मैंने foolgobhi को बहुत अच्छे से घिस लिया था, ठीक है। फिर अब क्या करेंगे, इसमें डाल देंगे हम हरे मसाले। तो यहाँ पे मैंने हरी मिर्च डाली है 3, जिन्हें बहुत बारीक काट लिया था, अदरक को बारीक काट लिया था, और यह धनिया लिया था, इसे भी बारीक से काट लिया था। इसके अलावा हम यहाँ पे सूखे मसाले डालेंगे, तो थोड़ा सा गरम मसाला डाला है, लाल मिर्च पाउडर डाला है, जीरा डाला है और चाट मसाला डाला है, ठीक है। तो मेज़रमेंट मैं आपको डिस्क्रिप्शन में दे दूँगी। और नमक डाल दिया थोड़ा सा हमने, और यहाँ पर हम डाल देंगे अजवाइन। तो इसे हमें अच्छे से हथेली पर रगड़ के डाल देना है। स्टफिंग को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और हमारी स्टफिंग रेडी है पराठे बनाने के लिए, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, यहाँ पर हमने ले लिया है आटा। तो रोटी बनाने के लिए जो हम आटा लेते हैं ना वैसा ही चाहिए, कुछ स्पेशल इसमें कुछ भी नहीं करना, बस ये थोड़ा टाइट होना चाहिए। और जितना फ्रेश आटा होगा ना आपका जो पराठा है उतना ही बढ़िया बनेगा, तो ये चीज़ आप ध्यान रखना। अब आटे की लोई बनाकर जितना भी आपको बड़ा पराठा चाहिए उस अकॉर्डिंग है ना, अब इसके अंदर लोई के अंदर हम स्टफिंग को ऐसे डाल देंगे। तो जो स्टफिंग है ना उसे हम क्या करेंगे, थोड़ा थोड़ा डाल के अंदर प्रेस करते जाएंगे। प्रेस करने से क्या होगा कि जो लोई है ना उसके अंदर जगह बनती जाएगी और स्टफिंग भरती जाएगी, ठीक है। तो अगर आपको एकदम लोडेड पराठा खाना है ना तो इसका यही है कि आप ना इसमें थोड़ी थोड़ी स्टफिंग इस तरह से डालते जाओ, ठीक है। फिर अच्छे से डालने के बाद इसकी पोटली बना देना और इसको ऊपर से ऐसे लॉक कर देना, सील कर देना, गोल गोल घुमाकर, जैसे हम मोमो बनाते हैं ना उसी तरीके से। और फिर इसको जो एक्स्ट्रा होगा उसे हटा देंगे और इसको थोड़ा शेप में सही कर लेंगे। इसे थोड़ा हाथ से दबा देना, डायरेक्ट इसको बेलना मत, क्योंकि अगर आप डायरेक्ट बेलोगे ना तो क्या होगा, वो चिपक जाएगी बेलन में। तो जो सूखा आटा है वो थोड़ा सा हम इसको लगा लेंगे इसके ऊपर अच्छे से अच्छे से ऊपर नीचे, ताकि जो हम जब इसे बेलें तो ये चिपके नहीं। और फिर इसे ना थोड़ा इस तरह से हाथ से दबा देना ताकि जो हमने स्टफिंग भरी है वो अच्छे से फैल जाए। फिर धीरे धीरे हल्के हल्के हाथों से हमें इसका पराठा बेल लेना है, ठीक है। तो अगर आप है ना स्टफिंग ज़्यादा खाना चाहते हो, रोटी वाला टेस्ट कम आए, तो आप क्या करना, पतली रोटी बेलोगे, मतलब कम आटा लेके बेलना, ठीक है। तो जैसे मैंने बेली है। अगर आपको ज़्यादा पराठे वाला टेस्ट चाहिए और स्टफिंग कम चाहिए तो फिर आप मोटी लोई भी ले सकते हो। तो जो मेरा जो ये पराठा मैंने बेला था ना, तो ये ऊपर से थोड़ा इस तरह से हो गया था, स्टफिंग बिल्कुल भी बाहर नहीं निकली थी, लेकिन एकदम बहुत ही पतला था ये, तो इसमें स्टफिंग का बहुत अच्छा टेस्ट आ रहा था। तो मैंने 2 पराठे बना के रेडी किए।
फिर मैंने क्या करा, गरम किया तवा और मीडियम फ्लेम पर रखा था और फिर ये पराठा जो हमने रखा था इसे डाल देंगे इसके ऊपर, एक तरफ से सेक लेंगे और फिर इसके ऊपर हम लगाएंगे देसी घी। तो आप ऑयल भी लगा सकते हो, आपकी चॉइस के ऊपर डिपेंड करता है, ठीक है। फिर इसे अच्छे से दबा दबा के लगा देना पूरी पराठे के ऊपर। फिर इसे पलट देंगे और दूसरी साइड पर भी बहुत अच्छे से इस तरह से घी लगा के इसे वापस पलट देंगे, ठीक है। तो इसे दबा दबा के बहुत अच्छे से सेक लेना ताकि जो किनारे हैं इसके बिल्कुल कच्चे नहीं रह जाएँ, ठीक है। तो ये अच्छे से ये दबा दबा के सेकोगे तो हमारा पराठा रेडी हो जाएगा। कोई बहुत ज़्यादा मेहनत की तो उसमें ज़रूरत है नहीं। तो पराठा रेडी हो चुका है, सर्व कर देंगे। तो दोनों पराठे मैंने रेडी कर लिए और मैं इसे सर्व करूँगी बटर के साथ, अमूल मक्खन के साथ। तो आप चाहो तो इसे चटनी या किसी के साथ जिसके साथ आपको पसंद है उसे सर्व कर सकते हो, ठीक है। तो बहुत ही टेस्टी बने थे ये पराठे, चटपटे और बहुत ही बढ़िया। और इस मौसम में तो ज़रूर ट्राई करने बनते हैं, तो ज़रूर ट्राई कीजिएगा इस रेसिपी को। और हाँ, चैनल को अगर अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर देना और वीडियो को ज़रूर शेयर करना, ठीक है। तो मिलते हैं एक और अनदर रेसिपी में, तब तक के लिए bye, thank you for watching.